नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे। मैं पूनम आपके साथ। महाकाल लोक बनने के बाद उज्जैन में होटलों का टैरिफ 15 से 35% तक बढ़ गया है। महाकाल मंदिर के आसपास होम स्टे भी बढ़ गया है। अक्टूबर 2022 में महाकाल लोक के उद्घाटन के बाद शहर में कई बदलाव दिखे। यह बदलाव श्रद्धालुओं की बढ़ती संख्या के कारण आया। सबसे अधिक परिवर्तन महाकाल मंदिर के आसपास के होटल व्यवसाय में आया है। महाकाल कॉरिडोर के आसपास के 3 से 4 किलोमीटर के दायरे में हर पांचवें घर में होटल, गेस्ट हाउस और होम स्टे की सुविधा मिलने लगी है। पहले मंदिर के आसपास आसानी से होटल मिल जाते थे, अब बाबा के भक्तों को खासी मशक्कत करनी पड़ रही है। महाकाल कॉरिडोर बनने से पहले यहाँ रोजाना करीब 40 से 50 हजार श्रद्धालु पहुँचते थे। अब यह आंकड़ा बढ़ाकर करीब 1 लाख पहुँच गया है। शनिवार से लेकर सोमवार तक श्रद्धालुओं की संख्या 1.5 लाख तक पहुंच रही है। होटल कारोबार में उछाल की ये सबसे बड़ी वजह है। जो कमरा पहले 1500 रुपये में मिलता था, अब वो 2000 में बमुश्किल मिल रहा है। कुछ होटल मालिक तो घंटे के हिसाब से भी होटल देने लगे हैं। होटल संचालकों का तर्क है कि इससे अधिक से अधिक श्रद्धालुओं के लिए कमरा उपलब्ध हो पाएगा। होटल के अलावा फूल, रेस्टोरेंट और टैक्सी की भी आमदनी पहले के मुकाबले बढ़ गई है। उज्जैन सबसे बड़े होटल अनुश्री के मालिक और कॉलोनी डेवलपर सुरेश मोड़ ने बताया कि महाकाल लोक से उज्जैन शहर को होटल व्यवसाय के साथ ही अन्य सेक्टर को भी फायदा मिला है। महाकाल लोक के आसपास 25 कमरे या इससे कम कमरे वाले होटल के टैरिफ में दोगुना बढ़ गए हैं। बड़े होटलों के रेट 15 से 35% बढ़ा दिए गए हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama TV पे। धन्यवाद।